Hello friends, welcome back to my channel Legal Help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि क्या एक मदर अपने minor बच्चे की प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र कर सकती है या फिर नहीं। वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं आज के इस टॉपिक के बारे में, जो कि इस पर है कि एक नाबालिग बच्चा क्या उसकी माँ उसकी प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र कर सकती है या फिर नहीं। हमारे कानून में आ, हम इस तरह का प्रोविज़न किया गया है कि अगर कोई बच्चा minor है, उसके जो पहले गार्जियन होंगे वो उसके पिता होंगे या फिर उसकी माँ होंगी। लेकिन अगर बाप की जो आर्थिक स्थिति है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है तो उस बच्चे की जो संरक्षक बन जाएंगी वो उसकी माँ बन जाएंगी। अगर उसके पास आ, उस आ, minor बच्चे को आ, लालन पालन करने के लिए यानी कि उसको ग्रोन अप करने के लिए अगर उसके पास उचित साधन है तो माँ उस बच्चे की गार्जियन बन सकती है। लेकिन आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा यहाँ तक कह दिया गया कि जब पिता के पास पर्याप्त मात्रा में आर्थिक संसाधन होते हैं, उसके बावजूद भी एक minor बच्चे का संरक्षक माता बन सकती है। यानी कि आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने ये साफ कर दिया कि चाहे पिता के पास कितने ही आर्थिक संसाधन, यानी कि वो आर्थिक रूप से चाहे कितना ही मजबूत क्यों ना हो, उसके बावजूद भी अगर एक माँ चाहे तो minor बच्चे की संरक्षक बन सकती है या फिर बनाया जा सकता है, अगर ये उचित समझा जाए कि उस minor बच्चे का जो कल्याण है और उसके हित हैं वो माँ के पास रहने से ज़्यादा अच्छे होंगे। इसी टॉपिक पर Shrimati Geeta Harihar versus Reserve Bank of India और doctor Vandana Shiv versus Jayanta Bandopadhyay case में एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण फैसला सुनाया गया था। इन दोनों ही मामलों में सुप्रीम कोर्ट ने एक ही जैसा फैसला सुनाया था। श्रीमती गीता एक फेमस लेखिका हैं और उनके पति वैज्ञानिक होकर जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं। इस कपल का एक minor बेटा ऋषभ बैली है और इस कपल ने ऋषभ बैली के नाम पर बीस हज़ार रुपये के नौ प्रतिशत छूट वाले बॉन्ड के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में आवेदन किया था। कपल ने रिजर्व बैंक में इसी के रिगार्डिंग एक शपथ पत्र भी पेश किया था और उस minor बच्चे ऋषभ की संरक्षक उसकी माता गीता हरिहरन को बनाया गया था और ये कहा गया था कि उसे ही उस बच्चे का संरक्षक समझा जाए। लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मां को minor बच्चे का संरक्षक मानने से मना कर दिया था, जिसके बाद श्रीमती गीता हरिहरन ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। और दूसरे केस में डॉक्टर वंदना शिव एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं, उसके पति के द्वारा दिल्ली के एक कोर्ट में तलाक की याचिका पेश की गई थी। डॉक्टर वंदना ने खुद को अपने एक minor बेटे का नैसर्गिक संरक्षक बताते हुए सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की थी। इन दोनों ही केसों में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि माँ हो या फिर पिता हो, दोनों का ही ये कर्तव्य है कि वो अपने minor बच्चे की बॉडी और उसकी प्रॉपर्टी की रक्षा करें और उनके हितों की भी रक्षा करें।
एक minor बच्चे का हित जिसमें सबसे ज़्यादा हो, बच्चे के लिए वही करना सबसे अच्छा सिद्धांत माना जाता है। अगर किसी minor बच्चे के माता पिता अलग रहते हैं और वो minor बच्चा माँ के पास रहता है तो माँ को ही उसका संरक्षक माना जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है कि अगर पिता किसी शारीरिक या फिर मानसिक अयोग्यता से पीड़ित है और उसके minor बच्चे के हितों की रक्षा करने में असमर्थ है तो माँ ही उस minor बच्चे की नैसर्गिक संरक्षक हो सकती है। तो इस तरह से कोई माँ अपने नाबालिग बच्चे की प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र कर सकती है। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।